संविधान निर्माता बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की आज उनहत्तरवीं पुण्यतिथि पर श्रद्धा सुमन अर्पित करने का हमारा कार्यक्रम है और इसको परिनिर्वाण दिवस के रूप में हम मना रहे हैं। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिस तरह से बाबा साहेब अंबेडकर और हमारे संविधान निर्माता जिस तरह से संविधान हम लोगों के लिए बना के गए हैं, उसका हम सब मिलकर उसकी रक्षा करें। और इतना ही नहीं कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी को जब भी भारतीय जनता पार्टी और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने ये हाथ में लिया कि उनके आदर्शों को और उनके जो पंच तीर्थ निर्माण करके जो हमारे समाज को जो मान और सम्मान दिया है, हमारे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न की उपाधि दी है, वो भारतीय जनता पार्टी की एक सोच है कि इस एक सर्वश्रेष्ठ हमारा संविधान है और सर्वश्रेष्ठ संविधान को बनाने वाले उस कमेटी के हमारे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर थे। इसलिए हम सब मिलकर आज इनके पुण्यतिथि पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं।
सर इसी संविधान को rahulgandhi दिखाकर अ, कहते हैं कि संविधान को मानिए।
देखो, गुमराह करने की बातें हैं। मैं तो ये कहूँगा कि सभी मिलकर जो हमारे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर एक संविधान निर्माता है, जिस संविधान को सारा भारत उसके, उसको लेकर चल रहा है, तो इस तरह की संविधान पे भी इस तरह की टिप्पणियाँ नहीं हो, क्योंकि हम सब मिलकर अगर उसका पालन करेंगे तो हमारे इस हिंदुस्तान का और इस संविधान का पालन होगा।
आपको लगता है कि rahulgandhi केवल संविधान के नाम पर जो है सियासत कर रहे हैं?
देखिए, ये कुछ भी भ्रम फैला सकते हैं विपक्ष के। जिस तरह से इन्होंने ये भी कहा था कि आरक्षण ख़त्म कर देंगे, इस तरह के गुमराह करके जिस तरह से लोकसभा के चुनाव में जब भी इनका मौका लगता है तो भ्रांतियां फैलाते हैं। लेकिन हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी की सोच है कि गरीब पिछड़े लोगों को हमारी समाज में जो पीछे की पंक्ति में रह गए उनको आगे लाकर हमारी समाज की मुख्य धारा में लाने का काम कर रहे हैं। और संविधान आरक्षण के बारे में कहा था कि जब तक मैं जिंदा हूँ आरक्षण को कहीं कोई आंच नहीं आएगी। इस तरह हमारी भारतीय जनता पार्टी एक संस्कार, रीति नीति और राष्ट्र निर्माण के लिए काम करने वाली पार्टी है। इसलिए ऐसी भ्रांतियां फैलाने की ओर नहीं जाएं। मैं सभी से यही अपील करूंगा कि सब मिलकर एक संविधान में जो प्रावधान दिए गए हैं उनका सब मिलकर पालन करें।
आज संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुण्यतिथि है। आज पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में भारतीय जनता पार्टी ने पूरे राजस्थान में, प्रदेश और हमारे जिलों में निर्वाण दिवस के रूप में मनाना तय किया है। मैं बताना चाहूँगा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को लेकर और जो पार्टियां लगातार संविधान की बात करती है, उन्होंने भीमराव अंबेडकर जी को भुला दिया था। भीमराव अंबेडकर जी को एमपी सांसद में नहीं आने दिया, लगातार जो है अपना कैंडिडेट खड़ा करके लोकसभा में उनको हराने का काम किया। और भारतीय जनता पार्टी जिस समय जनसंघ थी, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने समर्थन दे करके बंगाल से चुनकर उनको राज्यसभा में भेजा था। और मुझे ठीक से ध्यान है, लोकसभा के अंदर इनकी तस्वीर नहीं थी, नहीं लगने दी। हमारी पार्टी जब समर्थन कर रही थी वहां उस समय तस्वीर भी लगी और इनको भारत रत्न की उपाधि भी दी। और तो और आज हम निश्चित तौर पर धन्यवाद यशस्वी प्रधानमंत्री जी का करेंगे कि 2014 के बाद और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के पंच तीर्थ का और निर्माण किया, उनके जन्म स्थान से लेकर शिक्षा का स्थान, और तो और जब वो चले गए दुनिया छोड़कर तो उनका निर्माण का स्थान भी और निर्माण तैयार किया। जहां ब्रिटेन में जाकर पढ़ाई की थी वहां भी पंचतीर्थ में तैयार किया स्थान। पांच तीर्थ तैयार करने वाले हमारे देश के प्रधानमंत्री, आज भी हम कहते हैं संविधान दिवस बनाने का अगर किसी को हम श्रेय देंगे तो स्वतंत्रता दिवस तो बनाते थे, पर संविधान दिवस जिसने सर्वा संविधान तैयार किया, संविधान जिस दिन से घोषित हुआ उसको नहीं मनाते थे। Congress की तरफ से इतना जरूर किया जाता है, हाथ में संविधान की कॉपी और संविधान का उल्लंघन, सर्वोच्च सदन जहां नियम नियमावली, जहां संविधान बना, वहां जाकर के व्यवधान पैदा करना और असंतोष जाहिर करना अनावश्यक रूप से हम देख रहे हैं भाइयों। इसलिए मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि संविधान के नाम पर संविधान की धज्जियां उड़ाने वाले को सद्बुद्धि दे और भारतीय जनता पार्टी संविधान की रक्षक रही है, रहने वाली है। ये लोकतांत्रिक देश है, लोकतंत्र की रक्षा करने का दायित्व हमारी सरकार का है। प्रधानमंत्री जी बार बार ये बात कह चुके हैं।
सर, एक तरफ लोकतंत्र की रक्षा की बात हो रही है, दूसरी तरफ किरोड़ी लाल जी मीणा का आरोप है कि किस तरह से सरकार के अधिकारी उनके खिलाफ काम कर रहे हैं और इंटेलिजेंस में ऐसी रिपोर्ट दे रहे हैं कि वो।
देखिए, आप किरोड़ी लाल जी क्या कह रहे हैं, इसको संविधान से कहाँ जोड़ रहे हो जी? वो हमारे मंत्री है, अगर कहीं कोई न्यूनता है उसको दुरुस्त करेंगे ना। उन्होंने कहा है हमारे सीएम साहब और हमारी पार्टी उस पर विचार करेगी और उसको दुरुस्त करेगी। ये बहुत छोटा विषय है, संविधान बहुत बड़ी चीज होती है भैया। संविधान की बात मैंने कहा ना, आज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को गांव-गांव तक नीचे तक ले जाने का, उनके बारे में संविधान के बारे में जागृति करने का काम भारतीय जनता पार्टी आज भी कर रही है, आगे भी करती रहेगी।